तो आज बेहद गंभीर विषय पर मेरा गांव मेरा देश, uttar pradesh में सरकारी स्कूलों की शिक्षा व्यवस्था सुधारने पर योगी सरकार का खासा ध्यान है, इसमें कोई दो राय नहीं। तभी तो बकायदा कलेक्टर, जिला अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि सरकारी स्कूलों को बेहतर बनाने के लिए गोद लिया जाए। मगर एक हकीकत और भी है, uttar pradesh की योगी सरकार जहां एक तरफ प्राइमरी सरकारी स्कूलों में छात्रों की संख्या बढ़ाने की कोशिश कर रही है, तो वहीं uttar pradesh के शिक्षा विभाग के विद्यालयों से अभिभावकों का रुझान कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। बेसिक शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर लोड आंकड़ों के मुताबिक सूबे के कई जिले ऐसे हैं जहां पर बच्चों के नामांकन में शासन के द्वारा निर्धारित लक्ष्य से वो कोसों दूर दिखाई दे रहे हैं। बेसिक शिक्षा विभाग के आंकड़ों के मुताबिक अगर इन आंकड़ों पर यकीन करें तो उसके मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय जिला, संसदीय क्षेत्र वाराणसी वैसे इसमें अव्वल है, लेकिन सूबे के 75 जिलों में मुख्यमंत्री योगी का जिला गोरखपुर 70वें नंबर पर है। वहीं सबसे फिसड्डी जिला महोबा है। गोरखपुर से सटे जिले संत कबीर नगर की अगर बात की जाए तो संत कबीर नगर में बच्चों के नामांकन में 74वें स्थान पर है। शासन के द्वारा बेसिक शिक्षा विभाग के कर्मचारियों को निर्देशित किया गया है कि डोर टू डोर जाकर बच्चों को शिक्षा को लेकर जागरूक करें, स्कूल में नामांकन कराएं। शासन ने लक्ष्य ना पूरा हो पाने पर स्कूलों को फिर से लक्ष्य पूरा करने का निर्देश दे दिया है। लेकिन सवाल यही कि आखिरकार जो स्कूल चलो अभियान है उसका सपना साकार कैसे होगा? आखिरकार कैसे जो उम्मीद थी, मुहिम थी, शिक्षक और सरकारी कर्मचारी कब सरकारी स्कूलों पर भरोसा करेंगे? सरकारी स्कूलों से दूर क्यों है छात्र, यह अपने आप में एक बड़ा सवाल। पहले आपको डीएम साहब क्या कुछ कह रहे हैं वो बयान आपको सुनाएंगे और फिर सीधा रुख करेंगे, आज इसी विषय पर गंभीर चर्चा करेंगे। लेकिन पहले जरा डीएम साहब क्या कुछ कह रहे हैं वो सुनिए।
उसमें हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं और प्रेरक सभी हमारे शिक्षक से अनुरोध किया है कि वो प्रेरित करें और लोगों कोई भी बच्चा ना छूटे, इसके लिए कोशिश की जा रही है। हमारे यहाँ ऑपरेशन कायाकल्प के तहत लगातार मिशन मोड पे
के लिए हम लोग अग्रसर हैं और 100% पूर्ण किया जाएगा। उसमें प्रत्येक दिन हम एक्सेल फाइल से मॉनिटरिंग कर रहे हैं, अच्छा काम उसमें हो रहा है और उसमें हमारे जनपद की रैंकिंग काफ़ी ऊपर है।
दूसरा, जहां शिक्षा की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए शिक्षकों को प्रशिक्षण, दीक्षा ऐप को बढ़ावा देना और 2 बार असेसमेंट की परीक्षाएं भी की गई हैं और वो निपुण भारत मॉनिटरिंग सेंटर के माध्यम से वो किया है। ये अभिनव प्रयास है, गोरखपुर में हुआ है। तो ये लगातार प्रयास कर रहे हैं, हम लोग लक्ष्य पूरा करा लेंगे। और शासन ने जो स्कूल चलो अभियान के तहत जितने बच्चों को आच्छादित करने के लिए, नामांकन बढ़ाने के लिए निर्देशित किया है, वो 100% पूर्ण किया जाएगा।
तो चलिए सीधा रुख कर रहे हैं अपने सहयोगी की तरफ। आपको बता दें सबसे पहले इस खबर पर ग्राउंड जीरो पर हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़े हुए हैं हेमंत। हेमंत के पास सीधा रुख करेंगे। हेमंत, वाकई हैरान करने वाली सूची दिखाई दे रही है। शिक्षक और सरकारी कर्मचारी ही सरकारी स्कूलों पर भरोसा नहीं कर रहे, ऐसा महसूस हो रहा है इस सूची को देखकर।
और जो सरकार का, uttar pradesh सरकार के मुखिया जो है योगी आदित्यनाथ, उनका एक जोर था कि सरकार के जो बेसिक स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है, उनको मजबूत किया जाए और उनकी सुविधाएं बढ़ाई जाए और अधिक से अधिक बच्चों का नामांकन करके जो है सत्र को आगे चलाया जाए और एक विश्वास जीतने की बात की जाए। लेकिन वहीं पर जो अभी शासनादेश के बाद जो आंकड़े सामने निकल के आए हैं वो चौंकाने वाले हैं कि गोरखपुर जो है 70वें नंबर पे है, जबकि योगी आदित्यनाथ का जिला है और वहां पर खास निगाह योगी आदित्यनाथ की रहती है। और वहीं पे वाराणसी की अगर बात करें हम तो वाराणसी पीएम मोदी का संसदीय क्षेत्र है और संसदीय वो वहां पर जो है वो अव्वल नंबर पे है और महोबा सबसे फिसड्डी जो है जिला माना गया है इस नामांकन में, बेसिक शिक्षा विभाग के स्कूलों के नामांकन में। और एक बार पुनः जो है शासन ने जो है डीएम और शिक्षा विभाग के अधिकारियों को निर्देशित किया है कि जल्दी से जल्दी जो लक्ष्य है उसको पूरा किया जाए और जो है अधिक से अधिक बच्चों का जो है नामांकन करके और दाखिला दिलाया जाए और शिक्षा के प्रति डोर टू डोर जाकर जो है जागरूक करने की जरूरत है। ये ऐसी मंशा सीएम योगी आदित्यनाथ की है। लेकिन वहीं पर अगर देखा जाए कि प्राइमरी स्कूल के जो मास्टर हैं, जो टीचर हैं, वो खुद अपने बच्चे को आखिर क्यों जो है प्राइवेट जो है स्कूलों में दाखिला दिलाते हैं और क्यों उनका विश्वास जो है सरकारी स्कूल पर नहीं रहता है, तो आखिर किस तरह से लोगों को जागरूक करेंगे और लोग क्यों उनकी बात मानेंगे कि एक शिक्षक प्राइमरी स्कूल का।
हेमंत, जो हमारे दर्शक हैं जरा उनको आसान भाषा में समझाइए कि लक्ष्य क्या रखा गया था, कैसे रखा गया था और इसका मकसद क्या था और क्यों ये लक्ष्य पूरा नहीं हो पाया।
बिल्कुल तिलक जी, जो लक्ष्य रखा गया था वो जनसंख्या के आधार पर और हर जो है विकास खंड में जो है देखा गया था कि वहां लक्ष्य निर्धारित करने के लिए जनगणना हुई थी, गांव-गांव डोर टू डोर जाके बच्चों की गणना हुई थी और उसके आधार पर हर जिले को, हर विकास खंड को अलग अलग लक्ष्य दिया गया था आबादी के हिसाब से कि कितने बच्चे वहां पर हैं और कितने बच्चों का एनरोलमेंट जो है, नामांकन जो जो है वो बेसिक शिक्षा विभाग में स्कूलों में, परिषदीय विद्यालयों में किया जाए। तो वो हर जिले का जनसंख्या आबादी के हिसाब से अलग अलग जो है लक्ष्य दिया गया था और कवायद उसमें यही थी कि कोई भी बच्चा जो है महरूम न रहे बेसिक शिक्षा से और लोगों को, बच्चों को जो है शिक्षित किया जाए। लेकिन वही इनरोलमेंट कराने के लिए देखा गया धरातल पे तो जो टीमें थी, जो शिक्षा विभाग की टीमें थी, वो ग्राउंड लेवल पे अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाई हैं। और जो कहीं कहीं तो तिलक जी ऐसा है, जैसे वाराणसी की अगर बात करें तो 176 जो है परसेंट।
लगातार फोन की घंटियां, मैं बता दूं इस कार्यक्रम की एक कोशिश, एक मुहिम होती है कि हम जिम्मेदार महकमे को जगाएं, अवगत करवाएं। ये फोन की घंटी जिनकी आप सुन रहे हैं ये प्रवीण निषाद हैं, सांसद हैं संत कबीर नगर से। इनसे लगातार संपर्क साधने की कोशिश की जा रही है। वजह, मकसद बिल्कुल साफ है कि जो कोशिश है वो कोशिश मुकाम तक पहुंचे। बेसिक शिक्षा विभाग बाकायदा आपको बता दें कि सांसद महोदय को बताया गया था कि इस विषय पर बहुत गंभीर विषय है, आप अपनी राय रखें, सरकार का मकसद बताएं और कैसे इस गोल को अचीव करेंगे आप वो बताएं। लेकिन सांसद महोदय को बताने के बावजूद सांसद महोदय फोन नहीं उठा रहे। यह हाल है शिक्षा के क्षेत्र में uttar pradesh को आगे बढ़ाने की कोशिश करने वाले इन माननीय सांसदों का।
बिल्कुल तिलक जी आपने सही कहा, जो इस तरह सांसद
गोरखपुर के बीएसए को फोन मिलाया जा रहा है और प्लीज गोरखपुर के बीएसए को जो फोन मिलाया जा रहा है दिनेश कुमार जी को, उनके फोन की रिंग भी सुनाइएगा अगर फोन ना उठाएं तो। हेमंत अपनी बात पूरी करिए।
जी तिलक जी बिल्कुल सही कहा, जो सांसद महोदय हैं प्रवीण निषाद संत कबीर नगर के सांसद हैं, वो अक्सर जो है फेसबुक पे अपनी प्रोफाइल में वो हमेशा लगाते रहते हैं कि ये सड़क का विकास हमने किया, भले ही जनता के पैसों से जो है सड़क का विकास हुआ हो, लेकिन जो ये आंकड़े जो सामने आए हैं, संत कबीर नगर जो है यूपी में के 75 जिलों में 74वें नंबर पे है। इसका श्रेय कौन जनप्रतिनिधि लेगा, ये बड़ा सवाल उभर के आ रहा है। इसकी नैतिक जिम्मेदारी कौन लेगा कि बच्चों का एनरोलमेंट सरकारी विद्यालयों में रुझान कम देखने को मिल रहा है, किसी का यह विश्वास अभिभावकों का यहाँ से सरकारी विद्यालयों से उठ रहा है, इसका जो है इसकी नैतिक जिम्मेदारी कौन जनप्रतिनिधि लेगा। जबकि 2024 में लोकसभा का चुनाव है, प्रवीण निषाद जो है परशुराम जयंती में जाते हैं, हनुमान जयंती में जाते हैं और हर जगह वो मौजूद रहते हैं इस तरह के कार्यक्रमों में। लेकिन बड़ी दुखद बात यह है कि जो बेसिक मौलिक जो अधिकार के मुद्दे हैं उनमें क्यों ये राजनेता जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा नहीं लेते। और सबसे बड़ी बात है कि आम जो समस्या है शिक्षा, सड़क और स्वास्थ्य, इन मुद्दों पर कोई भी जनप्रतिनिधि न बाइट देने की हिमाकत करता है और न ही कैमरे के आगे आने की जरूरत करता है। तो तिलक जी, एक बड़ी विडंबना है, यहाँ जो भी राजनीति है वो सिर्फ जो है अपने।
ये हेमंत एक सेकंड, ये बीएसए संत कबीर नगर दिनेश कुमार की रिंग हम आपको सुना रहे हैं। पहले सांसद महोदय फोन नहीं उठाते, वक्त देकर कहते हैं कि अब वक्त नहीं है, फोन नहीं उठाना मतलब वक्त नहीं है। और दूसरी तरफ अब बीएसए संत कबीर नगर दिनेश कुमार जी फोन नहीं उठा रहे। मतलब शिक्षा व्यवस्था को बेसिक शिक्षा विभाग ही अगर इस हालात में है तो फिर स्थिति कैसे सुधरेगी, अपने आप में एक सवाल है। ये सूची बता रही है कि आखिरकार क्यों ये हालात बने हुए हैं। अगर वाराणसी अव्वल आ सकता है तो संत कबीर नगर क्यों नहीं? इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ खामी है जिस वजह से ये हालात बने हुए हैं। और अगर बेसिक शिक्षा विभाग ही कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है तो फिर आगे स्थिति कैसे सुधरेगी? दिनेश कुमार जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिनेश कुमार जी नमस्कार,
नमस्कार।
कैसे हैं सर आप? दिनेश कुमार जी
हाँ हेलो।
सर कैसे हैं आप? मैं News World India से बोल रहा हूं, आप लाइव हैं इस वक्त सर।
ठीक है ठीक है। हाँ।
सर मैं News World India से बोल रहा हूं, आप इस वक्त लाइव हैं सर।
एक हम मीटिंग में।
अच्छा, मीटिंग में है साहब, तो मैं ये, हाँ मैं ट्वीट, हाँ चैनल ट्वीट करके बता दें कि जो दिनेश कुमार जी हर वक्त मीटिंग में रहते हैं बीएसए संत कबीर नगर।
स्कूल चलो अभियान था प्रधान अध्यापक को बैठक बुला रहे हैं। नहीं, हाँ तो मीटिंग में थे, अभी है।
अभी तो दिनेश जी का नंबर बिजी जा रहा था, अभी मीटिंग में नहीं थे इससे पहले। क्या आप दिनेश जी से बात करवा सकते हैं? इस वक्त लाइव हैं आप, न्यूज चैनल पर लाइव हैं, सैकड़ों लोग देख रहे हैं आपको। बेसिक शिक्षा विभाग के जो आंकड़े हैं उसके संदर्भ में हम बात करना चाहते हैं, क्या हमारी दिनेश जी से बात हो सकती है?
बिल्कुल हो सकती बात करिए।
जी बात करवा दीजिए। दिनेश जी मेरी आवाज आ रही है सर आपको?
आवाज आ रही बता।
सर नमस्कार, कैसे हैं सर आप?
नमस्कार। ठीक है।
सर मैं News World India से लाइव बोल रहा हूं इस वक्त। मेरी बीएसए संत कबीर नगर दिनेश जी से बात हो रही है।
बिल्कुल हो रही है।
सर आपके संज्ञान में वैसे तो पूरा का पूरा मामला है, लेकिन फिर भी आपसे गुजारिश है कि आप जनता को अवगत करवाइए कि बेसिक शिक्षा विभाग के जो आंकड़े आए हैं उसके मुताबिक सूबे के 75 जिलों में से सीएम योगी जी का जिला जो है वो गोरखपुर 70वें नंबर पर है और महोबा फिसड्डी साबित हुआ है। और संत कबीर नगर की अगर बात की जाए तो संत कबीर नगर बच्चों के नामांकन के मामले में 74वें नंबर पर है। आखिरकार क्यों?
74वें नंबर पर नहीं, ये आंकड़ा बहुत पहले का होगा। अद्यतन आंकड़ा में हमारी स्थिति बहुत अच्छी है।
किस नंबर पर है संत कबीर नगर?
ये नया अभी आया नहीं है, लेकिन हमारे नामांकन अच्छा हुआ है। वो पुराना आंकड़ा होगा आपके पास में।
आप अवगत करवाएंगे, मैं उसको दुरुस्त कर लूंगा। बच्चों के नामांकन के मामले में संत कबीर नगर किस स्थान पर है?
देखिए, प्रदेश का डेटा स्टेट से जारी होता है, जब वहाँ से आ जाएगा तो पता चलेगा, लेकिन अद्यतन हमारी स्थिति बहुत बेहतर है पहले से।
नहीं, जो आपने वेबसाइट पर अपलोड किया हमने वही आंकड़ों के मुताबिक आपसे सवाल पूछा। क्या नामांकन के मामले में, बच्चों के नामांकन के मामले पर अगर वो 74वें नंबर पर संत कबीर नगर नहीं है तो किस नंबर पर है, मैं उसको दुरुस्त करवा लूंगा सर।
ये तो हमें देखना पड़ेगा, हमारे उसमें नहीं दिख रहा पोर्टल में ये।
अच्छा, तो आप ही को नहीं मालूम कि कौन से नंबर पर है संत कबीर नगर बच्चों के नामांकन के मामले।
नहीं नहीं, तो ये स्टेट में दिखे पोर्ट लॉगिन में दिखता है, स्टेट डिस्ट्रिक्ट के लॉगिन नहीं दिख रहा है ये।
अच्छा, तो आप मुझे बता सकते हैं कि ये जो लक्ष्य रखा गया था, जो निर्धारित लक्ष्य था, उससे हासिल करने में दिक्कत क्या आ रही है?
दिक्कत कुछ तो है ही अब आपको, इसीलिए हम इस संबंध में बैठक बुलाए हैं। सारे प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक उपस्थित हैं, बैठक चल रही है, लगातार हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
नहीं नहीं दिनेश जी, बैठक बैठक तो चलती रहती है इसी कमरों में, लेकिन दिक्कत क्या आ रही है आपको तो मालूम होगा ना सर कि ये समस्या आ रही है जिस वजह से ये हम जो है बच्चों के नामांकन में पीछे हैं हम। मैं समस्या पूछ रहा हूं सर आपसे।
देखिए, हमारे नामांकन बहुत अच्छा है, आप अद्यतन आंकड़ा ले लीजिए कहीं से, प्राप्त कर लीजिए स्टेट से।
दिनेश जी, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है सर।
हमारे यहाँ नामांकन की स्थिति काफी अच्छी है।
सर मेरी गुजारिश है, जो आपने स्पीकर फोन ऑन किया हुआ है वो स्पीकर बंद कर दीजिए सर। वैसे ही लोग सुन रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप स्पीकर ऑफ करके बात करेंगे तो और ज्यादा आसानी से सुनेंगे लोग।
स्पीकर ऑफ नहीं, ऑफ है, बंद है, चल नहीं रहा है,
जी सर, थोड़ा सा पास रखेंगे फोन तो अच्छी आवाज आएगी सर आपकी। मैं जानना चाह रहा था सर, बच्चों के नामांकन को लेकर दिक्कत क्या आ रही है?
कोई दिक्कत नहीं आ रही है।
तो फिर 74वें नंबर पर क्यों है संत कबीर नगर?
74 में नहीं है,
कितने नंबर पर है सर?
47 में। 7।
47 नंबर पर है
हाँ
पक्का सर? 47 नंबर पर है संत कबीर नगर।
हाँ।
मैं चाहूंगा मेरे सहयोगी ग्राउंड जीरो से हेमंत है, उनका ऑडियो उठाइए। हेमंत ये कह रहे हैं 47 नंबर पर है दिनेश जी।
हाँ दिनेश जी, दिनेश जी, दिनेश जी बीएसए साहब, मैं कल आपके ऑफिस गया था, दुर्भाग्यपूर्ण आपसे मुलाकात नहीं हो पाई। तो अगर ये आंकड़े मेरे तो जो डाटा है बेसिक शिक्षा विभाग के वेबसाइट पे जो डाटा है वो मेरे ख्याल से 30 अप्रैल का डाटा है। आपका 47 नंबर पे जो आप बता रहे हैं वो किस तारीख में आपने अपलोड किया है और कब का डाटा है आपके पास?
कब का डाटा है बीएसए साहब?
आगे देखिए, तो अभी हम आपको भेजते हैं, आपको व्हाट्सएप नंबर तो हम भेज देते हैं वो डेटा।
नहीं नहीं सर, डाटा जो आप कह रहे हैं ये डाटा बता रहा है कि आप 74वें नंबर पर हैं, आप कह रहे हैं कि 45वें नंबर पर हैं, तो वो डाटा दुरुस्त क्यों नहीं हो पाया?
नहीं, आप कोई और वो डाटा जो आप लिए है वो डाटा ऑफलाइन लोग अपने हिसाब से भरे हैं। जो हमने भरा है प्रेरणा पोर्टल में, जो प्रमाणित डाटा ऑनलाइन उसमें हम 47 में।
नहीं नहीं नहीं, जो अपलोड आपने किया हमने वही डाटा आपसे सवाल पूछ रहे हैं सर। जो आपने अपलोड किया मैं उसी डाटे के अनुसार आपसे सवाल पूछ रहा हूं।
नहीं, आप दिखा दीजिए आपको कहाँ डाटा हमने अपलोड किया है, आइए।
आप मौजूद रहेंगे सर, मीटिंग में तो नहीं होंगे? मैं अपने सहयोगी को भेज दूंगा आपके पास।
हाँ भेज दीजिए,
पक्का सर?
पक्का 100%।
तो लक्ष्य निर्धारित बच्चों के नामांकन के मामले में आप कह रहे हैं कि हम 45वें नंबर पर हैं,
हाँ हाँ, आप डेटा दिखा देंगे, आइए।
डेटा दिखा देंगे सर आप।
बिल्कुल
चलिए सर, आपके पास News World India की टीम पहुंचेगी और हमारी गुजारिश है सर, क्योंकि आपका मकसद भी वही है और हमारा मकसद भी वही है कि बच्चों का नामांकन जो हो और अच्छी जो बेसिक शिक्षा विभाग जो कोशिश कर रहा है, जो खासतौर पर सरकार कोशिश कर रही है, उसमें कोई पलीता ना लगे। हमारी मुहिम इसीलिए है, हम चाह रहे हैं कि सरकार का मकसद भी पूरा हो और नौनिहालों का भविष्य भी संवरे। बहुत बहुत शुक्रिया दिनेश जी आपने जी
पूरी हम 100% प्रयास कर रहे हैं और उसमें हम सफल भी हैं।
जी
हाँ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। दिनेश कुमार हमारे साथ जुड़े हुए थे, बीएसए संत कबीर नगर। हेमंत जी, बीएसए साहब कह रहे हैं कि हम 74वें नंबर पर नहीं है, शान से उन्होंने बताया 45वें नंबर पर है हम, 45वें नंबर पर।
बिल्कुल, कल जाके रियलिटी का भी डाटा ले लेंगे, और लेकिन जो शिक्षा विभाग का डाटा है वो अभी भी कह रहा है कि जो संत कबीर नगर है वो 74वें नंबर पे है, लेकिन बीएसए संत कबीर नगर अगर इस तरह की बात कर रहे हैं तो कल डाटा हम फिर लेंगे उनसे और उनका जवाब भी कल फिर लेंगे। जी तिलक जी।
लेकिन ये जो शासन के द्वारा बेसिक शिक्षा विभाग के कर्मचारियों को निर्देशित किया गया था कि आप डोर टू डोर जाइए और बच्चों को शिक्षा को लेकर जागरूक करिए और सरकारी स्कूलों में नामांकन करवाने के लिए जोर लगाइए, तो ये किस तरह से इस मुहिम को चलाया जाता है? और इसका प्रदीप शुक्ला जो एमएलए साहब हैं गोरखपुर से, शुक्ला जी के फोन की रिंग आप सुन रहे हैं, क्योंकि हमारा मकसद लगातार यही है कि हम जिम्मेदार विभाग को जागरूक करें, जगाएं। तो प्रदीप शुक्ला साहब का फोन नहीं मिला, एमएलए साहब हैं, वोट मांगने आए थे, वोट दिया जनता ने, लेकिन अब फोन नहीं मिल रहा, मिलेगा तो गनीमत है। हेमंत अपनी बात पूरी करिए।
जी तिलक जी, आपको बता दें कि जो बेसिक शिक्षा विभाग के हर स्कूल के जो अध्यापक होते हैं उनकी ड्यूटी सरकार द्वारा, शासन द्वारा लगाई जाती है। वो डोर टू डोर हर गांव में जाकर जो उनके नजदीकी क्षेत्र होते हैं, गांव होते हैं, उनमें जाकर बच्चों को उनके अभिभावकों से मिलकर उनको जागरूक करने का काम करने के लिए शासनादेश होता है और अधिक से अधिक बच्चों को प्राइमरी शिक्षा से जोड़ने की जो है एक मुहिम चलाई जाती है। लेकिन शायद गर्मी का वक्त है और गर्मी शायद ज्यादा लगती है और एक ये भी कहना गलत नहीं होगा कि अब बेसिक शिक्षा विभाग में भी राजनीतिकरण हो गया है और अधिकतर जो है नेता जो है, सभी दलों के नेता जो है कहीं न कहीं जो टीचर हैं वो कहीं न कहीं सभी पार्टियों से, अलग अलग पार्टियों से संबंध रखते हैं, ताल्लुक रखते हैं और अधिक समय पार्टियों में देते हैं। शायद यही वजह है।
अब विधायक अनिल त्रिपाठी जी को फोन मिलाया गया है। अनिल त्रिपाठी जी का फोन, विधायक जी संत कबीर नगर, इनका फोन भी नहीं मिल रहा। ये हाल है। पहले आपको एक बार फिर से मैं बता दूं, प्रवीण निषाद जी को फोन मिलाया गया था जो कि सांसद है संत कबीर नगर के, उन्होंने फोन नहीं उठाया और वो भी समय देने के बावजूद फोन नहीं उठाया। ये बात बिल्कुल क्लियर कर दे। साथ ही साथ प्रदीप शुक्ला जी को फोन मिलाया गया जो कि एमएलए हैं गोरखपुर के, उन्होंने फोन नहीं उठाया। दिनेश कुमार जी ने फोन उठाया था, उन्होंने बाकायदा कहा कि यह मुहिम, इसका असर होना चाहिए, बच्चों को जागरूक किया जा रहा है। अनिल त्रिपाठी जी को फोन मिलाया जो कि विधायक हैं संत कबीर नगर से, लेकिन उन्होंने भी फोन नहीं उठाया। एक बार दोबारा से उनका फोन ट्राई किया जा रहा है। अनिल त्रिपाठी के फोन की रिंग आप सुन रहे हैं। अनिल त्रिपाठी विधायक हैं मेदावल से, संत कबीर नगर से, ये भी फोन नहीं उठा रहे हैं। जनप्रतिनिधि आखिरकार फोन क्यों नहीं उठाते, ये भी अपने आप में सवाल है। अनिल त्रिपाठी जी
हाँ जी बोलो।
सर नमस्कार, कैसे हैं आप?
ठीक है जनाब।
विधायक जी News World India से बोल रहे हैं आप।
हाँ बताएं, कैसे हैं?
सर आपके संज्ञान में एक मामला लेकर आना चाहेंगे। आप इस वक्त लाइव हैं, मेरी गुजारिश है आपसे अगर आप सिर्फ एक मिनट दे पाएं विधायक जी।
कौन सा? क्या बोले, क्या बोले?
बेसिक शिक्षा विभाग ने एक सूची जारी की है,
कब किया?
हाल ही में जो सूची जारी की है बच्चों के नामांकन को लेकर, आपके संज्ञान में यह मामला है?
हाँ, बेसिक शिक्षा विभाग में बच्चों के नामांकन किस तरह का RET के अंतर्गत की किस अंतर्गत?
सरकारी स्कूलों में जी,
राइट टू RTE के मामले में अथवा किसी अन्य मामले में?
संत कबीर नगर में 74वें नंबर पर है बच्चों के नामांकन के मामले में। क्या आपके संज्ञान में यह मामला है विधायक जी?
नामांकन की प्रक्रिया तो सरकारी स्कूलों में लगातार चल रही है। उसके लिए पूरे प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी ने अभियान शुरू किया था और बहुत ही बृहद स्तर पर अभियान शुरू किया था, उसका परिणाम भी आ रहा है। बच्चों की संख्या में काफी बढ़ोतरी हुई है। जो लक्ष्य है,
तो ये अच्छी बात है। देखिए विधायक जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, गिलास आधा खाली है या भरा हुआ है, दोनों नजरिए हो सकते हैं, लेकिन संत कबीर नगर में बच्चों के नामांकन के मामले में 74वें स्थान पर है। चिंता की बात यह है, क्यों?
ऐसा है कि 74वें स्थान पे रहा होगा, लेकिन अब आप देखेंगे जब से इस पर जो है सभी लोगों ने ध्यान दिया है और इस पर मेहनत की जा रही है, तो अब स्थान नीचे खिसक कर आया होगा, बेहतर स्थान हुआ होगा।
देखिए सरकार की ये कोशिश अच्छी है, मुहिम अच्छी है, इसमें कोई दो राय नहीं विधायक जी, लेकिन चिंता की बात यह है कि अगर ये स्थिति संत कबीर नगर की है तो क्या ऐसा हो सकता है कि बतौर विधायक आप एक प्रयास करें, क्योंकि शिक्षा ही से तो सब कुछ बच्चों का भविष्य सुधरेगा।
जी नहीं, ये मैं तो इस विषय में
आप ये प्रयास क्यों नहीं कर रहे कि एक मीटिंग बुलाएं और एक मीटिंग बुलाकर जो है इन अधिकारियों को कहें कि नहीं ये लक्ष्य हमें हासिल करना है।
अभी मैंने लगभग 3 स्थानों पे कार्यक्रम किया था इसी संबंध में। साथा में भी किया था, बेलहर में भी किया था और जिले पर तो किया ही था। तो ये आपने अगर इसको बताया, ये आपका सुझाव बहुत ही उत्तम सुझाव है। मैं इस पर 1 से 2 दिन के अंदर ही मीटिंग बुलाता हूँ और इस पर चर्चा करूंगा और एक रिपोर्ट भी लूंगा कि अब तक क्या प्रगति है, अगर कहीं कोई कमी है तो उसको दूर किया जाएगा, उसको आगे बढ़ाया जाएगा।
एक दो दिन की ये बहुत अच्छी बात कही विधायक जी। आपसे मेरी गुजारिश है, क्योंकि इस वक्त आप लाइव भी हैं और जनता आपको सुन रही है और सैकड़ों लोग देख भी रहे हैं, तो आप ये एक बार फिर से बात दोहराएंगे अपनी कि एक दो दिन में आप एक मीटिंग बुलाएंगे और सभी अधिकारियों से बातचीत करेंगे। एक बार फिर से दोहरा दीजिए सर।
निश्चित रूप से इस पर जो बेसिक शिक्षा अधिकारी के साथ साथ अन्य जो मंडल स्तर पर अधिकारी हैं उनसे वार्ता की जाएगी, उनसे इसका परिणाम दिया जाएगा कि अब तक क्या प्रगति है और फिर चर्चा करके आवश्यक स्टेप्स लिए जाएंगे जिससे कि नामांकन की संख्या जो वांछित है, जो लक्ष्य है, वो पूरी की जा सके।
तो यानी 2 दिन में आप मीटिंग बुलाएंगे सर?
2 दिन के अंदर बुला सकते हैं, जैसा अभी सुविधाजनक स्थिति देखते हुए।
हाँ बिल्कुल सर, सुविधाजनक हमारी टीम भी पहुंचेगी, आप 2 दिन में बुलाइए। अनिल त्रिपाठी, आपने जो वादा कमिटमेंट किया है, हमें पूरी उम्मीद है कि आप उस पर पूरी तरह से खरे उतरेंगे और बच्चों के भविष्य का सवाल है।
मैं आपका फोन कटेगा उसके बाद मैं तत्काल ही जीएसएस वार्ता करूंगा, मैं रिपोर्ट अभी मांग लूंगा।
बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। तो चलिए सर, मैं फोन काट देता हूं, डिस्कनेक्ट करता हूं ताकि आप अगला नंबर उन्हीं का मिलाएं।
जी धन्यवाद।
Thank you so much Anil Tripathi ji, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये थे विधायक मेधावल अनिल त्रिपाठी जी, जिनका कहना यह है कि आप फोन काटेंगे, मैं उसके बाद फोन मिलाऊंगा, 2 दिन के अंदर मीटिंग करके दिखाऊंगा। ये इस कार्यक्रम की यूएसपी है हेमंत जी, खबर चली और खबर का असर ना हुआ तो खबर चलो मतलब मत मानो। हाथ में अवार्ड तभी लो जब खबर का असर हो। बिना पत्रकारिता के पत्रकार कैसे कहलाओ, यह भी एक बड़ा सवाल है, है कि नहीं? आजकल तो सब अवार्ड हाथ में लेकर कहते हैं कि भैया हम पत्रकार हैं, ऐसे नहीं होता। पत्रकारिता जिन्होंने ग्राउंड जीरो पर की नहीं वो पत्रकार कैसे बन गए? सवाल यही है कि बच्चों के भविष्य का सवाल है, तो फिर जब जनप्रतिनिधि जागेंगे तो शिक्षा विभाग अपने आप जागेगा। हेमंत जी,
जी बिल्कुल आपने सही कहा तिलक जी, और इसी तरह से हमारा News World India का जो है काम है कि जनप्रतिनिधियों को जगाएं और ग्राउंड लेवल पे जो ग्राउंड जीरो पे जो समस्याएं हैं, जनहित की समस्याएं हैं, उनको लेकर हम लोग आएंगे और जो है जनता के सामने रखेंगे और अधिकारियों के जहन में वो सवाल पैदा करेंगे और वो मुद्दा लेके आएंगे जिससे कि समाज का कल्याण हो सके। और इसी तरह बेसिक शिक्षा विभाग जिस तरह से कह रहा है कि 74वें स्थान से वो 46 45वें स्थान तक वो आ चुका है, तो कुछ न कुछ प्रयास जो है शिक्षा विभाग संत कबीर नगर में कर रहा। और इसी तरह प्रेरणा लेकर संत कबीर नगर से और गोरखपुर से और भी जिले, महोबा जैसे जिले भी आगे निकलने की का काम करेंगे और एक बच्चों के भविष्य के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, स्वास्थ्य शिक्षा विभाग के जो अधिकारी लापरवाह बने हुए हैं, हाथी का दांत साबित हो रहा शिक्षा विभाग, वो जागेगा अपनी नींद से और बच्चों का भविष्य संवरेगा।
कबीर नगर के लोग भी देख रहे हैं, तो मैं एक बार संत कबीर नगर के लोगों को बता दूं, News World India ने माननीय सांसद प्रवीण निषाद जी को फोन किया, वक्त दिया, लेकिन उन्होंने जहमत नहीं उठाई इतने गंभीर विषय पर चर्चा करने के लिए।
जी।
वोट मांगने आएंगे तो पूछ लीजिएगा। दूसरा नंबर, हमने प्रदीप शुक्ला जी, आपके माननीय विधायक गोरखपुर से, उनको भी फोन किया, उन्होंने भी जहमत नहीं उठाई। हमने दिनेश कुमार जी बीएसए संत कबीर नगर जी से बात की, उन्होंने कहा कि मैं मीटिंग करके इस गंभीर विषय पर, बच्चों के नामांकन के विषय पर इंप्लीमेंट करेंगे और आपको धरातल पर असर भी दिखाई देगा। फिर इसके बाद हमने अनिल त्रिपाठी जी को फोन मिलाया, जो कि विधायक हैं मेधावल से, संत कबीर नगर से। उन्होंने आश्वासन दिया कि 2 दिन के अंदर मीटिंग करेंगे, बाकायदा अधिकारियों को निर्देश दिया जाएगा, लक्ष्य हासिल किया जाएगा। और उन्होंने यह तक कहा कि आप फोन रखेंगे, जैसे ही अगला नंबर मैं उन्हीं का मिलाऊंगा शिक्षा विभाग का। हमारा मकसद, हमारी कोशिश, हमारी मुहिम यही है कि जिम्मेदार महकमा जागे, उनको अवगत करवाया जाए, ताकि बच्चों का भविष्य, नौनिहालों का भविष्य उन्हीं के हाथ में है। तभी तो सरकार की कोशिश असर होगी, उसका असर होगा धरातल पर। यही हमारी कोशिश है। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया हेमंत आपका भी, हमारे साथ हमारे सहयोगी ग्राउंड जीरो से जुड़े हुए थे। तो आज इस खास कार्यक्रम में मेरे साथ इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।